हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब लोग आई हो आप सब लोग बढ़े आओगे गाई आज हम बात करने वाले अपनी वीडियो में कि आप अपनी वीडियो की बैक्ग्राउंड को ब्लर कैसे कर सकते हैं तो गाई मुझे कई लोगों के कॉमेंट सा थे इस पर आप देख सकते हैं कि आप बताओ कि बैक्राउंड ब्लर कैसे कर सकते हैं अपनी वीडियो का तो ग्याइज इस लिए मैं इस पर वीडियो लेके आया हूं और गय्ज़ आप प्रिव्वू में देखे चुक्कि है कि बताइएगा कि आपको किशीच पर tutorial चाहिए तो अम उसरे tutorial लेकर आँगा आपके लिए तो guys आपको अपनी well की screen पर आ जाना है और play store को open कर लेना है guys capcut open करने से फहले आपको play store पर चले जाना है और वहाँ से एक VPN download कर लेना है guys आप कोई भी VPN download कर सकते हैं और उसको connect कर लेना है उसके बाद आपको cap cut app open कर लेना है गाइस cap cut app मैंने telegram पे upload कर रखा है तो आप वहाँ से जाके download कर सकते हैं और guys telegram channel के link आपको description में मिल जाएगी और हाँ guys वैसे तो आप कोई भी weapon use कर सकते हैं लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जो weapon मैं use करता हूँ वह weapon मैं आपको दूँ तो guys आप comment करके मुझे बताईएगा मैं telegram पे upload कर दूँगा और guys अगर आपको cap cut में कोई भी problem आती है तो मुझे comment करके बता दीजेगा मैं उस पे आपको reply करूँगा तो guys आपको new project पे click कर लेना है अपनी वह video select कर लेना है जिसको आपको edit करना है तो guys देख सकते हैं मुझे इस video का background blur करना है तो guys मैंने ये video edit करने के लिए ले लिए जो आपको दिखाऊंगा मैं इसका background blur कैसे कर सकते हैं आप तो guys video add करने के बाद आपको नीचे effect option दिख जाएगा आपको effect पे click कर लेना है video effect पे आ जाना है और guys अगर आप वो cap cut use करते हैं जो cap cut मैंने provide किया अपने telegram पे तो guys आपको lens के option पे आ जाना है आप lens पे click करेंगे आपको नीचे यहाँ पे blur का option मिल जाएगा आपको इसको simply select कर लेना है अगर guys आपको कोई और cap cut use करते हो तो आपको lens में blur का option नहीं मिलेगा आपको basics में blur का option मिल जाएगा तो guys आपको simply entfer एप्ल वीडियो करने के बाद आपको back कर लेना है overlay का option यहाँ पर मिल जाएगा आपको overlay पर click करना add overlay करना है और guys आपको फिर से वही video select कर लेनी है जिसको आपने भी select किया था guys आपको यही video फिर से add कर लेनी है और उसके बाद इसको अपनी video पर apply कर लेना है adjust कर लेना है इसको अपनी video पर guys इसको ध्यान से अपनी video पर आप adjust कर लेज़ेगा उसके बाद आपको नीचे guys यह option दिख जाएंगे इसको scroll करना है नीचे आपको यहाँ पर cutout का option दिख जाएगा आपको cutout पर click कर लेना है आपको remove background का option दिख जाएगा आपको इस पर simply click कर लेना है और इसको ok कर लेना है आपको देख सकते हैं आपकी video का background remove हो जाएगा तो guys यह थोड़ा सा time take करेगा आपकी video पर background remove करने के लिए तो आपको उतना wait कर लेना है थोड़ा सा उसके बाद आपकी full video पर background remove हो जाएगा कि उसके बाद guys आपको उपर 1080p लिख के आ रहा होगा इस पर click करना है अपने resolution full कर लेना है वीडियो का और simply इसको export पर लगा देना है तो आपको वीडियो पसंद आई होगे अगर वीडियो पसंद आई होगे तो प्लीज गाइस वीडियो को लाइक जरूर करेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बैल आइकन को जरूर दबाएगा इसी तरह के amazing videos के लिए और गाइस comment में जो बताएगा कि next video में किस topic पे लेके हो आप जिस पर बताएंगे मैं उस पर tutorial लेके आऊंगा तो guys आपसे मिलते हैं next video में तब तक के लिए bye and thank you so much